हेलो स्टूडेंट, तो टॉपिक है वैश्वीकरण किसे कहते हैं, वैश्वीकरण की विशेषताएँ, वैश्वीकरण के उपाय, भारत में वैश्वीकरण का क्या प्रभाव रहा, इन सब चीज़ों के बारे में अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। तो वैश्वीकरण यानी कि विश्वव्यापीकरण एक ही चीज़ है, इंग्लिश में बोला जाता है Globalisation. Globalisation का मतलब क्या होता है, सिंपल सा एक वर्ड में अगर इसका आंसर जानना चाहते हैं तो घरेलू अर्थव्यवस्था को, यानी कि जो घरेलू अर्थव्यवस्था है उसको विश्व की अर्थव्यवस्था, ये मान लीजिए विश्व है और ये हमारा घरेलू अर्थव्यवस्था है, यानी कि हमारा घरेलू देश है, तो देश की अर्थव्यवस्था को विश्व की अर्थव्यवस्था के साथ जोड़ना, इसको Globalisation कहते हैं। क्या था, 1991 से पहले भारत केवल घरेलू क्षेत्र में ही व्यापार करता था, जिसको बंद अर्थव्यवस्था के नाम से जानते हैं। 1991 की जो आर्थिक नीति थी, उस आर्थिक नीति के अंतर्गत प्राइवेटाइजेशन किया गया और लिबरलाइजेशन यानी कि उदारीकरण की नीति अपनाई गई, जिसमें देश में कितने भी रेस्ट्रिक्शंस वगैरह लगाए गए थे कि विदेशों के साथ व्यापार नहीं करना है, विदेशी निवेश नहीं आना है, तमाम तरीके के नियंत्रण लगाए गए थे, उन सभी नियंत्रणों को हटाया गया, जिससे देश का विदेशों के साथ एक स्वतंत्र आयात निर्यात शुरू हुआ, स्वतंत्र निवेश शुरू हुआ, निवेश का आना जाना शुरू हुआ। इस प्रकार से देश की घरेलू अर्थव्यवस्था एक वैश्विक स्तर पर जाके प्रतियोगिता करने लगी। इसी स्थिति को, इसी प्रोसेस को वैश्वीकरण के नाम से जानते हैं। ठीक है, मतलब एक लाइन में देखिए, घरेलू अर्थव्यवस्था को वैश्विक अर्थव्यवस्था के साथ जोड़ने की जो प्रक्रिया होती है उसे ही विश्वव्यापीकरण के नाम से जानते हैं। मतलब साफ है कि एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें विश्व बाजारों के मध्य पारस्परिक निर्भरता उत्पन्न होती है। व्यापार देश की सीमाओं में प्रतिबंधित ना हो के विश्व के व्यापार में निहित तुलनात्मक लाभ ला, लागत लाभ दशाओं का विदोहन करने की दिशा में अग्रसर होता है। मतलब ये देश के अंदर ही सीमित नहीं रहता है, ये देश के बाहर भी जाने लगता है। विश्व की तकनीक, विश्व के आचार व्यवहार, विश्व की लागत लाभ दशाएँ हानियाँ, इन सब चीज़ों से रूबरू होता है और अपने आप को एक अंतर्राष्ट्रीय लेवल तक लेके जाता है। नई आर्थिक नीति के अंतर्गत सुधारवादी उपाय जैसे उदारीकरण और निजीकरण की सीमा से आगे निकलकर वैश्वीकरण तक लिया है। मतलब उदारीकरण में निजी क्षेत्रों के ऊपर जो लगाया गया नियंत्रण हटाया गया है, निजीकरण में क्या कहता है जो सार्वजनिक क्षेत्र के थे उसको निजी क्षेत्र में कन्वर्ट करते हैं, इन दोनों से ही वैश्वीकरण का रास्ता साफ हो जाता है। ठीक है, अब इसके अंतर्गत क्या होता है, अर्थशास्त्रियों के अनुसार विश्वव्यापीकरण के चार प्रमुख अंग होते हैं। कौन कौन से? पहला, व्यापार अवरोधकों को कम करना। पहले क्या था ना, 1991 से पहले आपको कोई व्यापार करना है एवं देश के अंदर ही व्यापार करना है तो पहले लाइसेंस लेना पड़ता था। अगर आपको व्यापार को बढ़ाना है, नया व्यापार खोलना है तो लाइसेंस चाहिए। तो नई अर्थव्यवस्था के अनुसार अवरोधकों को कम कर दिया गया, नियंत्रणों को हटाया गया, लाइसेंस को खत्म कर दिया गया। इससे देशों के बीच में बेरोक टोक आदान प्रदान संभव हो पाया। नंबर टू, ऐसी परिस्थिति कायम करना जिसमें विभिन्न राज्यों में पूंजी का स्वतंत्र रूप में प्रवाह हो सके, यानी कि निवेश की स्वतंत्रता, निवेश की जो नियंत्रण था उसको हटाया गया। 1991 से पहले उनचास प्रतिशत तक ही विदेशी निवेश, वो भी सरकार की मंजूरी के बाद संभव हो पाता था। बाद में इसको इक्यावन प्रतिशत किया गया, बहत्तर प्रतिशत किया गया और निन्यानवे किया गया, अब हंड्रेड परसेंट तक विदेशी। इसके क्या होता है, विदेशी पूंजी का प्रवाह ऐसा वातावरण कायम करना जिससे टेक्नोलॉजी का निर्वाह। भाई आपको उत्पादन आगे बढ़ाना है, उत्पादन में वृद्धि करनी है तो टेक्नोलॉजी को चाहिए चाहिए। अगर आपको विश्व की अर्थव्यवस्था के साथ कंपीट करना है, आपको विश्व की अर्थव्यवस्था के साथ चलना है, तो आपको वैश्विक टेक्नोलॉजी की जरूरत पड़ेगी। और वैश्विक टेक्नोलॉजी आपको तभी मिलेगी जब आप निजी क्षेत्रों के ऊपर, आदान प्रदान के ऊपर, आयात निर्यात के ऊपर से आप क्या हटा दोगे, नियंत्रण को हटाओगे तभी। और लास्ट है, ऐसा वातावरण कायम करना जिसमें विश्व के विभिन्न देशों में श्रम का निर्बाध प्रवाह हो सके, श्रम का आना जाना, कि हमारे यहाँ के लोग विदेशों जाके काम कर सके, विदेशी लोग हमारे यहाँ पर आ सके। जब इस प्रकार से स्वतंत्रता बनेगी तभी वैश्वीकरण का असल मकसद सामने आएगा। अब वैश्वीकरण की विशेषताएं कौन-कौन सी है? नंबर एक, देश की अर्थव्यवस्था को विश्व की अर्थव्यवस्था के साथ जोड़ना, नंबर एक। नंबर टू, वस्तुओं, सेवाओं, पूंजी, तकनीक, श्रम संबंधी अंतर्राष्ट्रीय बाजारों को एकीकरण करना, बहुराष्ट्रीय कंपनियों का विस्तार करना, और सबसे इंपॉर्टेंट सरकार की संरक्षणवादी जो नीतियां थी उसके क्षेत्र को कम करना। अब बात करेंगे भारत में विश्वव्यापीकरण के प्रेरित करने वाले घटक कौन से हैं। ताकि ऐसा क्या हुआ कि भारत को वैश्वीकरण की आवश्यकता पड़ी। सबसे पहले मैंने बताया था, अगर आपको उत्पादन, क्योंकि भारत की उत्पादकता धीरे धीरे कम हो रही थी, उत्पादकता बढ़ाने की जरूरत है। अब जो सरकारी क्षेत्र है वो अपनी उत्पादकता को बढ़ा नहीं पा रहे थे, तो निजी क्षेत्र को और निजी क्षेत्र को आगे बढ़ाने के सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है तकनीकी परिवर्तन। अगर उत्पादन लागत में कमी लाना है तो आपको अपनी तकनीक में सुधारना ही होगा, तभी आप उत्पादकता को बढ़ा सकते हैं। नंबर टू, प्रतिस्पर्धा। पहले हम घर के अंदर बनते, हमें क्या पता बाहर क्या चल रहा है, हम तो सोचते हैं हम घर के शेर हैं, तो घर का शेर शेर नहीं होता, तो विदेशों के साथ कंपीट करना जरूरी होता है। ऐसे में प्रतिस्पर्धा को बढ़ाने के लिए, उन्नत तकनीक को जोड़ने के लिए एक प्रतिस्पर्धात्मक भावना बढ़ाना है। नेक्स्ट है उदारवादी नीतियां। कई तरह की उदारवादी नीति, जैसे उदारीकरण हो गया, ठीक है, निजीकरण हो गया, इन सब नीतियों से भी वैश्वीकरण आगे बढ़े। और विकासित अर्थव्यवस्था के अनुभव, भारत ने देखा कि विश्व के कई सारे ऐसे देश हैं जैसे Korea, Thailand, Taiwan, Hong Kong, Singapore, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट नाम है चीन। इन सभी अर्थव्यवस्था ने जब हमारे अपने यहाँ पर एक नई जो है पॉलिसी को लागू किया, विश्व के साथ जोड़े, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उन्होंने जो प्रतिभाग करना शुरू कर दिया, एक स्वतंत्र व्यापार शुरू कर दिया, तो उनके देशों का विकास बड़ी तेजी से हुआ। इसी अनुभव को भारत ने भी समझा और भारत की अर्थव्यवस्था को भी 1991 की नीति के अंतर्गत बदला और विश्व के साथ जोड़ने का प्रयास किया गया।
भारतीय अर्थव्यवस्था का वैश्वीकरण 1991 की नई आर्थिक नीति के अनुसार कुछ उपाय अपनाए गए, जैसे नई व्यापार नीति। नई व्यापार नीति में आयात निर्यात को पूरी तरीके से स्वतंत्र किया गया। नई औद्योगिक नीति के अंतर्गत उद्योग और निवेश का विश्वव्यापीकरण किया गया। नई निवेश के अंतर्गत कोई भी व्यक्ति, निजी व्यक्ति जो है अब वैश्विक स्तर पर निवेश या फिर कोई भी पूंजी आयात निर्यात कर सकता है, निवेश कर सकता है। और इसके अंतर्गत सबसे इंपॉर्टेंट काम ये किया गया, जो टैक्स सिस्टम था, आयात पर टैक्स, निर्यात पर टैक्स, घरेलू स्तर पर अंतर्राष्ट्रीय, इन कर, दोहरे कराधान को खत्म किया गया। विदेशी इक्विटी के अंतर्वाह का अत्याधुनिक सुगम और उदार बना दिया गया। पहले क्या कहा था, पहले 49% का निवेश हो सकता था, अब 100% तक कर दिया गया। ऐसे में विदेशी निवेश का आना स्वतंत्र हो गया, इजी हो गया। रुपए को चालू खाते पर पूर्व परिवर्तनीय बना दिया गया। रुपए के माध्यम से जो है चालू खाते पर, पूंजी खाते के ऊपर व्यवसाय किया जा सकता है। रुपए को इस स्थिति में लाया गया। प्रारंभिक दौर में आयातों को अत्यधिक उदार बनाया गया कि पहले आयात बढ़ा, क्योंकि अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए टेक्नोलॉजी को लाना है, ठीक है ना। बाद में आयातों पर से मात्रात्मक प्रतिबंध भी हटा दिया गया। अब आसानी से कोई भी अपनी टेक्नोलॉजी को आयात कर सकता है, मशीन खरीदना है खरीद सकता है। आयात को इजी बना दिया गया। विश्व व्यापार संगठन के प्रति वचनबद्धता को पूरा करते हुए सीमा शुल्क को घटा गया, क्योंकि भारत जो है अब डब्ल्यू टी ओ का पार्ट बन गया था। डब्ल्यू पार्ट बनने से जो अंतर्राष्ट्रीय मानक थे सीमा शुल्क के, एक्साइज ड्यूटी के, उसके अनुसार इन सबको कम किया गया। विदेशी तकनीक अनुबंधों को बढ़ावा मिला, जिससे नई टेक्नोलॉजी भारत में आई। समझ में आ गया। ये सब वैश्वीकरण के प्रमुख उपाय थे। तो कैसा लगा आपको वीडियो, क्या आपके लिए ये सही साबित हुआ, क्या आपके एग्जाम के हिसाब से सही है, जरूर बताइएगा। व्हाट्सअप के थ्रू कांटेक्ट करना चाहते हैं तो बिल्कुल कर सकते हैं। सब्सक्राइब करना है आपको the economics Guru. Thank you and bye.